कैसे हैं आप सभी लोग, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel studywithyogesh में। सबसे पहले तो आपको चैत्र नवरात्रि या हिंदू नव संवत्सर की ढेर सारी शुभकामनाएँ। उम्मीद करता हूँ कि इस नववर्ष में जो हमारा हिंदू धर्म के अनुसार नववर्ष है उसमें आपके लिए बहुत सारी खुशियाँ आए, आपका करियर जो आप स्ट्रगल कर रहे हैं उसको जो है एक प्रकार से मान के चलो कि विराम मिलते हुए आपको अपनी मंजिल मिले और आप लोग निरंतर यानी मतलब समय के साथ साथ आगे या उन्नति आप लोग करते रहें। मैं यही ऊपर वाले से कामना करूंगा। और हम लोग आज की जो क्लास में देखेंगे बच्चों, अनुपात समानुपात को आज हम एंड कर देंगे, ठीक है। लास्ट टाइम मैंने आपको अनुपात समानुपात के क्वेश्चन कुछ कराए थे, आज हमारा ये टॉपिक एंड हो जाएगा। और आपको ये ध्यान रखना है बच्चों, अनुपात समानुपात में ये क्वेश्चन तो मैं करा रहा हूँ, इसके बाद जब पेपर का समय नजदीक आएगा ना उसके हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्रैक्टिस के रूप में करेंगे, ठीक है। अब ये चैप्टर खत्म होते ही शायद पांच या छह चैप्टर आपके मैथमेटिक्स के खत्म हो जाएंगे। इसके बाद हम न्यू चैप्टर में एंटर करेंगे, तो 21 चैप्टर उसने दिए, तो लगभग लगभग मैं कोशिश करूंगा कि आपके वो चैप्टर पूरे एंड हो जाएं, ठीक है। तो अनुपात समानुपात का आज बच्चों अंतिम टाइप है, दो तीन टाइप के क्वेश्चन होंगे, एक ये क्वेश्चन, ठीक है। मैं आपको पहले समझाता हूं फिर क्वेश्चन करेंगे। देखिए पहले समझ लीजिए क्वेश्चन में क्या कहेगा वो। वो कहेगा एक बैग में इतने रुपये या एक बॉक्स में इतने रुपये, कुछ रुपये बताएगा और कहेगा वो जो रुपये हैं बच्चों कॉइन में कहेगा, सिक्के के रूप में कहेगा, जैसे पांच रुपए के सिक्के इतने हैं, दस रुपए के सिक्के इतने हैं, पंद्रह रुपए के सिक्के इतने हैं, कुछ इस टाइप से कहेगा, ठीक है। और वो कितने सिक्के हैं उसको अनुपात में देगा, जैसे पांच रुपए के सिक्के, दो रुपए के सिक्के और एक रुपए के सिक्के का अनुपात तीन अनुपात दो अनुपात एक है, इस तरीके से क्वेश्चन पूछेगा। जैसे मैं आपको बता रहा हूं, सोचो जैसे क्वेश्चन उसने कहा कि किसी बैग में दो सौ रुपए हैं टोटल, पहले समझना है, ठीक है, क्वेश्चन करना बहुत आसान है। देखो टोटल रुपए कह रहा है कि दो सौ रुपए हैं। अभी दो सौ रुपए में वो कहेगा कि जो सिक्के हैं बच्चों, क्या सिक्के मतलब जो कॉइन है, कॉइन कितने कितने रुपए के हैं, वो कहेगा कि रुपए पांच रुपए के भी हैं, कुछ कुछ दो रुपए के हैं और कुछ रुपए एक के हैं, ठीक है, इस टाइप से कहेगा। और वो कहे, अब कहेगा कि जो सिक्के हैं, ये तो सिक्के की वैल्यू है बच्चों, ये सिक्के की संख्या नहीं है, ठीक है। सिक्के कितने रुपए के हैं, पांच रुपए के, सिक्के कितने रुपए के हैं, दो रुपए, सिक्के कितने रुपए के हैं, एक रुपए, इस बैग में जो टोटल दो सौ रुपए। फिर कहेगा ये जो सिक्के हैं बच्चों, ये सिक्के की वैल्यू सिक्कों की संख्या कहेगा, जैसे जैसे सिक्कों की संख्या कहेगा दो अनुपात तीन अनुपात चार में है, इस तरीके से कहेगा दो अनुपात तीन अनुपात चार में। और आपसे कहेगा कि दो रुपए के सिक्कों की संख्या कितनी है, एक रुपए के सिक्कों की संख्या कितनी है, पांच रुपए के सिक्कों की संख्या कितनी है, इस तरीके से क्वेश्चन पूछेगा। इससे पहले कि आत्मा परमात्मा के पास चला जाए, चले जाए, आपकी आप बेहोश हो जाएं, तो उससे पहले क्वेश्चन यहां सीखने हैं। दूसरी चीज, एक और चीज ध्यान रखना, अगर सिक्के आपके रुपए में दिए हैं, रुपए में, तो आपको ये उसके बाद जो टोटल, ये सॉरी, ये अगर रुपये में दिया है और सिक्के अगर आपको पैसे में दिए हैं, ठीक है, सिक्के आपको दे दिए पैसे में और अमाउंट दे दिया रुपए में, तो आप ये पैसे को भी किस में कन्वर्ट करोगे, रुपयों में कन्वर्ट करोगे, ठीक है। अब मैं देखो जस्ट पहले समझाता हूं आपको, बहुत आसान क्वेश्चन है, इजीली आप एक ही बार में पकड़ लेंगे इनको, ठीक है, बहुत ज्यादा टफ क्वेश्चन नहीं है। देखिए मैंने कहा सपोज ऐसा है, देखो फेस वैल्यू लिखो। फेस वैल्यू मतलब जो सिक्के कितने कितने रुपए के हैं, जैसे फेस वैल्यू मतलब जो सिक्का होता है ना उस पर कितना रुपया लिखा है, पाँच रुपया या दस का सिक्का या दो का सिक्का जो भी है, ठीक है। सपोज फेस वैल्यू पांच, एक और दो है, इसका क्या मतलब है, मतलब कि पांच रुपए के सिक्के भी हैं, एक रुपए का सिक्का भी है, दो रुपए के सिक्के, ठीक है, फेस वैल्यू। और संख्या पूछेगा नंबर ऑफ कॉइन, यानी नंबर ऑफ कॉइन यानी सिक्कों की संख्या, ठीक है, सिक्कों की संख्या पूछेगा। सपोज क्या कि दस, बीस और तीस है, यानी पांच रुपए के सिक्के, सिक्के दस रुपए, एक रुपए के सिक्के बीस रुपए और दो रुपए के सिक्के तीस है कहेगा। आप समझे इस चीज को? मैंने क्या कहा, सिक्के जो है पांच रुपए के फेस वैल्यू पांच रुपए, एक रुपया, दो रुपया है, और जो नंबर ऑफ कॉइन है यानी जो सिक्के हैं वो दस रुपए हैं, मतलब जो सिक्के हैं वो दस हैं, पांच रुपए के दस हैं, एक रुपए के सिक्के बीस है और दो रुपए के सिक्के कितने हैं बच्चों, तीस है। और मैं आपसे ये कहूँ, चलो बच्चों एक चीज बताओ फिर टोटल कितने रुपए हैं बैग में, मतलब कितना बेसिक क्वेश्चन है। मैंने क्या कहा आपसे, मैंने कहा कि किसी बैग में जो आ, किसी बैग में पांच रुपए, एक रुपये और दो रुपए के सिक्के रखे गए हैं जिनकी संख्या दस, क्रमशः दस, बीस और तीस है। और मैं कहूँ कि आपसे बताओ कि बैग में टोटल कितने रुपए हैं। आपको पता तो है बच्चों, पांच रुपए की पांच रुपए के दस सिक्के हैं तो टोटल कितने रुपए हो गए पांच रुपए के, ये सबको गुणा करोगे ना, ये पांच रुपए के दस पंचे पचास रुपए हो गए पांच रुपए के, बीस से कम बीस रुपए हो गए एक, एक रुपए के, तीस दुना साठ रुपया हो गया किसका, दो रुपए का। सबको जोड़ दो, पांच और पचास और बीस सत्तर, सत्तर सात छह तेरह, एक सौ तीस रुपए, यही तो होगा ना। एक बार बताओ, अगर आपसे मैं इस तरीके से क्वेश्चन पूछूं तो आपका यही तो आंसर आएगा ना कि मैंने कहा कि बीस पांच Ratio एक Ratio दो में है, और मैंने कहा मतलब सॉरी मैंने कहा आपसे कि फेस वैल्यू जो है पांच जो मतलब सिक्के हैं पांच रुपए के, एक रुपए का और दो रुपए का है, और जो टोटल सिक्के हैं पांच रुपए के सिक्के दस हैं, एक रुपए का बीस है, दो रुपए के तीस सिक्के हैं। तो मैंने कहा कि बैग में कितने रुपए हैं, आपने क्या किया, आपने कहा दस दस सिक्के हैं पांच रुपए के, यानी दस पंचे पचास रुपए हो गए पांच रुपए से, बीस से कम बीस, बीस रुपए हो गए दो रुपए के, तीस सॉरी एक रुपए के, तीस दुना साठ रुपया हो गया दो रुपए का, तो टोटल सिक्के टोटल कितने रुपए हो गए एक सौ तीस। बाई चांस वो इसी तरीके से गए, आपसे ऐसा कहते, देखो बाई चांस फेस वैल्यू आपको दे दे इसी तरीके से और कहे कि जब बच्चों ऐसा है फेस वैल्यू पांच दो और एक, यानी कहेगा कि पांच रुपए के सिक्के हैं उसमें, दो रुपए के सिक्के हैं और एक रुपए के, ठीक है। और अभी क्या कहता है इसने number of coin, number of coin इसे खोल के दिया है। अब क्या कहेगा नंबर ऑफ कॉइन्स सपोज, ठीक है, नंबर ऑफ कॉइन्स यानी सिक्कों की संख्या उसने अनुपात में दे दी, और अनुपात कहा एक अनुपात दो अनुपात तीन है, एक अनुपात दो अनुपात तीन है। इस तरीके से कहा कि ये जो नंबर ऑफ कॉइन यानी पांच रुपए के, दो रुपए के और एक रुपए के सिक्कों का अनुपात एक बैग में एक अनुपात दो अनुपात तीन है। यहां तो इसने सीधे बोला दस बीस और तीस है, यहाँ का अनुपात में है। तब जाके अगर इस तरीके से क्वेश्चन आता है बच्चों और आपसे सपोज कह दिया कि कुल बैग में एक सौ बीस रुपए हैं और बैग में कहा कि कुल एक सौ बीस रुपए हैं, देखो बैग में कुल रुपया 120 है। तब आप क्या करोगे, अगर आपसे पूछेगा कि ये क्या है, पांच रुपए के कितने सिक्के हैं, दो रुपए के कितने सिक्के हैं, तीन रुपए, एक रुपए के कितने सिक्के हैं, कैसे निकालोगे? तो आप इस क्वेश्चन में कंफ्यूज मत होना बच्चों। इसमें जब अनुपात में दिया होगा आप इन सभी अनुपात को एक नंबर से मल्टीप्लाई करना जिसका नाम है एक्स। तो एक्स से गुणा कर दो, ये एक्स हो गया, ये दो एक्स हो गए, तीन एक्स हो गया, बस हो तो गया ही। मतलब ये अनुपात में दिया है तो अनुपात मैंने क्या बताया है, अनुपात का सीधा सीधा मतलब अगर आप उसके रियल वैल्यू निकालोगे तो एक समान नंबर से गुणा करना पड़ेगा, तब उसकी रियल वैल्यू आएगी। तो हमने सपोज एक्स से गुणा कर दिया, ठीक है। अब आपको बताओ कितना आसान है बच्चों, अब आपको पता नहीं चल गया क्या ये, आप आपस में अभी तक गुणा कर रहे थे, इनको भी गुणा कर दो आपस में, ये कर दो, एक एक्स में पांच एक्स, पांच से गुणा कर दो कितना हो जाएगा पांच एक्स, अनुपात ये कितना हो जाएगा दो दूना चार एक्स हो गया, कॉमा का चार एक्स, और ये कितना हो गया तीन एकम तीन, ये तीन एक्स हो गया। बस आ तो गया आपको। ये क्या है बताओ, ये टोटल सिक्के, मतलब आपके जो पैसा है ना, टोटल पैसा हो गया ना आपके हिसाब से। देखो आपने क्या किया, जो सिक्के दे रखे हैं उसको सिक्कों के जो वैल्यू है उनसे गुणा करके आपके टोटल रुपये आएंगे, नहीं टोटल तो आएगा, तो आपके अनुसार टोटल ये है, टोटल मतलब जोड़, और क्वेश्चन के अनुसार टोटल कितना है 120, तो दोनों इक्वल होंगे। बस आपका यही तो करना है, आप एक्स नहीं निकाल पाओगे यहाँ से, बताओ सही बताओ, यहाँ से एक्स दिखाओ, पांच चार है नौ, नौ और तीन है दस, ग्यारह बारह, बारह एक्स बराबर एक सौ बीस हो जाएगा, एक्स बराबर एक सौ बीस बट्टा बारह हो जाएगा, यानी एक्स की वैल्यू कितनी आएगी एक सौ बीस बट्टा बारह यानी दस, एक्स कितना आ गया दस आ गया। बस अब जो पूछता है आपसे, आपसे कहेगा चल भाई बता दो रुपए के सिक्के कितने, आपने दो एक्स कर दिया, दस दूना बीस। आपसे पूछा तीन रुपए के सिक्के बचा, आपने कहा एक्स की जगह तीन दस रख देता हूँ, दस तीन तीस। आपसे पूछा पांच रुपए के कितने सिक्के हैं, आपने कहा एक्स की जगह पांच दस रख देता हूँ, दस गुणा एक, दस एकम दस, आंसर आएगा। तो क्वेश्चन लिखो आप, ठीक है। अब इस तरीके से क्वेश्चन, क्वेश्चन का सीधा सीधा मतलब है आपको जो अनुपात में दिया होगा उसको एक्स लगा देना, आपस में गुणा करके जो टोटल संख्या दी होगी उनको जोड़ देना, एक्स की वैल्यू निकाल देना। अब आपसे क्वेश्चन पूछेगा तब समझ में आएगा, ठीक है। देखो बहुत आसान है, सेम पैटर्न अपनाना, ठीक है। देखिए क्वेश्चन लिखो आप लोग, क्वेश्चन लिखना, एक बैग में कुल 240 रुपए हैं, एक बैग में कुल 240 रुपए हैं, ठीक है, जिसमें जो सिक्के हैं बच्चों पांच रुपए, दो रुपए और एक रुपए के सिक्के हैं, ठीक है। लिखो एक बैग में कुल 240 रुपए हैं जो रुपए पांच, रुपए दो और रुपए एक के रूप में, एक के सिक्के के रूप में, के सिक्के के रूप में है, ठीक है। यानी ये क्या कह रहा है, एक बैग में कुल 240 रुपए हैं जो कि रुपए पांच, रुपए दो और रुपए एक के सिक्के के रूप में है, ठीक है, रुपए पांच, रुपए दो और रुपए एक के सिक्के के रूप में है, ठीक। कह, वो कह रहा है रुपए पांच, रुपए दो और रुपए एक के सिक्कों का अनुपात, इन सिक्कों का अनुपात, इन सिक्कों का अनुपात क्रमशः, इन सिक्कों का अनुपात पूरा लिखना है, ठीक है, इन सिक्कों का अनुपात लिखो बच्चों, इन सिक्कों का अनुपात क्रमशः क्रमशः एक अनुपात दो अनुपात तीन है। क्या कह रहा है, इन सिक्कों का अनुपात एक अनुपात दो अनुपात तीन है। तो, तो रुपए पांच के कितने सिक्के हैं? <clears throat> तो रुपए पांच के कितने सिक्के हैं, ठीक है, रुपए पांच के कितने सिक्के हैं। क्वेश्चन ये पूछा बच्चों आपसे, देखो आपसे क्या कहा, एक बैग में कुल 240 रुपए हैं जो कि रुपए पांच, रुपए दो और रुपए एक के सिक्के के रूप में, सिक्के मतलब उसमें पांच के सिक्के भी हैं, उसमें दो रुपए के सिक्के भी हैं, उसके एक रुपए के, अब कितने हैं हमें नहीं पता। ये कह रहा है कि जो सिक्के के अनुपात है वो एक अनुपात दो अनुपात तीन है, यानी पांच रुपए, दो रुपए और एक रुपए के सिक्कों का अनुपात एक अनुपात दो अनुपात तीन है। तो पांच रुपए के कितने सिक्के उस बैग में, ये पूछ रहा है, ठीक है। मैंने क्या कहा बच्चों, आपसे जब ऐसा क्वेश्चन पूछेगा आपको एग्जैक्ट नंबर नहीं पता, एग्जैक्ट नंबर नहीं पता तो आप क्या करोगे, इसको एक्स से मल्टीप्लाई कर दोगे सबको, ठीक है। एक्स से मल्टीप्लाई करोगे कितना हो जाएगा, एक्स एक्स एक्स, बस। अब देखो, अब आपको बताओ, अगर मैं कहूं उस बैग में पांच रुपए के कितने सिक्के हैं, अगर नॉर्मल 240 रुपए हैं तो उसमें बैग में कितने पांच रुपए के सिक्के हैं आपको पता है, ये इन दोनों को इंटू करोगे तो पांच रुपए के सिक्के की वैल्यू आ जाएगी ना। <clears throat> मतलब मैं कहना चाह रहा हूं इस बैग में 240 रुपए हैं तो पांच रुपए के सिक्के के कितने रुपए हैं मतलब, तो आप क्या करोगे, इन दोनों को गुणा कर दोगे, पता चल जाएगा। मैं कहूँ दो रुपए के सिक्के के कितने रुपए हैं टोटल मिला के, इन दोनों को गुणा कर दोगे। मैं कहूंगा एक रुपए के सिक्के जो है उसकी टोटल कितने रुपए हैं, उससे इन दोनों को गुणा कर दोगे, कर दो तो टोटल कितना हो जाएगा बच्चों। देखो एक्स को पांच से गुणा करो, पांच एक्स, टोटल मतलब प्लस प्लस एक्स, दो एक्स को दो से गुणा करो, दो दूना चार एक्स प्लस तीन एकम तीन एक्स, ये हुआ। इसकी वैल्यू क्वेश्चन के अनुसार कितनी है बच्चों, 240 रुपए, हमारे अनुसार ये है, तो दोनों बराबर ही तो होंगे, बस आ तो गया एक्स यहां से। देखो पांच चार है नौ, नौ तीन है बारह, एक्स बराबर 240 और एक्स बराबर कितना आ गया बच्चों, 240 को 12 से डिवाइड कर दो, बारह दूना चौबीस और यानी कितना होगा, बारह दूना चौबीस बीस, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई बच्चों, ट्वेंटी आ गई। अब क्या क्वेश्चन पूछा, तो पांच रुपए के कितने सिक्के हैं, पांच रुपए वाला है ये है, पांच रुपए के कितने सिक्के हैं बच्चों, एक एक्स, एक्स से कितना आ गया आपका बीस, बीस को एक से गुणा करो तो बीस एकम बीस, तो पांच रुपए के सिक्के लिखो, पांच रुपए के सिक्के कितना हो जाएगा, पांच रुपए के सिक्के, बीस को बीस यहाँ पे रखोगे ना, बीस गुणा एक, बीस गुणा एक यानी कितना आ गया बीस। और आपसे पूछता दो रुपए के कितने सिक्के हैं, आपको पता है दो रुपए के दो एक्स सिक्के हैं, तो कितने से गुणा कर दोगे, बीस दूना चालीस। आपसे पूछता तीन रुपए के कितने सिक्के हैं, बीस को किससे गुणा कर दोगे, तीन एक्स रख दोगे ना, बीस तीन साठ, आंसर आ तो गया। तो इतना मतलब नॉर्मल सा क्वेश्चन है, ठीक है। तो कितने सिक्के हैं बच्चों पांच रुपए के, यहाँ पे बीस सिक्के हैं, ठीक है। ये मुझे लगता नहीं कि आपको कोई भी इसमें मतलब परेशानी आएगी। तो एक्स की वैल्यू बीस आ गया, आपको बीस पांच रुपए के, दो रुपए के और एक रुपए के सिक्कों की संख्या क्या हो जाएगी बच्चों, यहाँ से पता चल जाएगी, ठीक है। इसी प्रकार से अगला क्वेश्चन लिखो आप लोग, सिंपल है, बस एक बार कोशिश करना समझने की, मैं क्या कहना चाह रहा हूं उसको समझना, ठीक है। लिखो, एक बैग में लिखो, एक बैग में कुल 410 रुपए में से, एक बैग में कुल 410 रुपए में रुपए पांच, रुपए दो और रुपए एक के सिक्के हैं, ठीक है। 410 रुपए में पांच और दो और एक रुपए के सिक्के हैं, के सिक्के हैं, ठीक है। यानी ये कह रहा है कि एक बैग में 410 रुपए हैं जो कि पांच, दो और एक रुपए के सिक्के के रूप में है, ठीक है, पांच, दो और एक रुपए के सिक्के में है, तथा इन सिक्कों का अनुपात चार अनुपात छह अनुपात नौ है। इन सिक्कों का अनुपात क्रमशः चार अनुपात छह अनुपात नौ है। समझ गए आप? ये क्या कह रहा है, एक बैग में कुल 410 रुपए हैं जो कि पांच रुपए, दो रुपए और एक रुपए के सिक्के के रूप में है, तथा इन सिक्कों का अनुपात, यानी आपको ये नहीं, आपसे कहा कि पांच रुपए के सिक्के भी हैं, दो रुपए के भी हैं, एक रुपए के, लेकिन कौन से सिक्के कितने, इनका अनुपात चार अनुपात छह अनुपात नौ है कह रहा है, ठीक है। तो ये कह रहा है तो रुपए दो के कितने सिक्के हैं, अंतिम क्वेश्चन कह रहा है तो रुपए दो के कितने सिक्के हैं। कितना सिंपल सा है बताओ, कितने सिक्के। मैंने क्या कहा आपसे, सिक्के अगर डायरेक्ट संख्या में दी होती तब तो आप निकाल लेते, लेकिन आपको सिक्के डायरेक्ट संख्या में नहीं देके अनुपात में, अनुपात में दिया है तो हर को किस करोगे, ये एक्स हो जाएगा, एक्स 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 लगा देना है, ठीक है। बस इनको क्या कर देना, आपस में मल्टीप्लाई कर देना, कर दो मल्टीप्लाई, पांच को बीस एक्स टोटल, ठीक है, टोटल लिखोगे यहाँ, टोटल मतलब प्लस होता है, प्लस छह दूना बारह एक्स प्लस नौ एकम नौ एक्स, ये आपके अनुसार टोटल है और क्वेश्चन के अनुसार टोटल कितना है 410, रख दो वैल्यू, ये बराबर 410 है। तो जोड़ो 20 और बारह कितना होगा बत्तीस, और बत्तीस नौ कितना होगा इकतालीस, फोर्टी वन एक्स बराबर 410, एक्स बराबर आ गया बच्चों कितना 410 बट्टा इकतालीस होगा ना, 410 बट्टे फोर्टी वन, फोर्टी वन ये कितने बार कट गया 10 बार कट गया। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई बच्चों, एक्स कितना आ गया 10 आ गया। अब क्या कह रहा है, रुपए दो के कितने सिक्के हैं, कितने सिक्के हैं बच्चों रुपए दो के, रुपए दो के सिक्के ये छह एक्स है, है ना, छह एक्स, तो रुपए दो के सिक्के कितने होंगे, रुपए दो के सिक्के कितने होंगे छह एक्स, छह एक्स मतलब छह गुणा एक्स की वैल्यू कितनी निकाल रखी है दस, कितने होंगे बच्चों साठ सिक्के हैं दो रुपए के, ठीक है, कितने सिक्के हैं साठ सिक्के हैं दो रुपए के। बहुत आसानी से आप लोग क्या कर सकते हैं इसको। अगर आपसे पूछा रुपए पांच के कितने सिक्के हैं, आप क्या करोगे पांच के कितने सिक्के हैं चार एक्स, चार दशम चालीस। आपसे पूछा रुपए एक के कितने सिक्के हैं नौ और दस, दस नम्मा नब्बे, तब जोड़ोगे तो वैल्यू आपकी आ जाएगी, ठीक है। अगला क्वेश्चन लिखो इसी टाइप से, बहुत हल्का और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों अनुपात समानुपात का ये, ठीक है। इस टाइप के क्वेश्चन हल्के एंड इंपोर्टेंट हैं, ठीक है, इंपोर्टेंट भी ध्यान रखना इन चीजों को, हल्के दिखते हैं लेकिन साथ साथ ही इंपोर्टेंट भी हैं, ठीक है। अब थोड़ा सा घुमा देगा बच्चों, अब कैसे घुमाएगा देखो, अभी तक मैंने आपसे क्या कहा, अगर रुपये में दे रखे हैं तो सब रुपये में होने चाहिए, पैसे में दे रखा है तो पैसे में दे रखा है। अब हल्का सा टाइप चेंज करना है, टाइप लिखो, अगला टाइप लिखो, ठीक है। अब जैसे कहेगा फेस वैल्यू, फेस वैल्यू कहेगा, ठीक है, यानी जो सिक्के हैं सिक्के के ऊपर कितना लिखा है, सपोज एक में लिखा है रुपया एक, एक तो एक रुपये का हो गया, अब बाकी इसने पैसे में दे दिया, एक दे दिया इसने पचास पैसा और एक दे दिया पच्चीस पैसा, बस बदल गया ना फेस वैल्यू, यहां रुपये में है, यहां किसमें हो गया, पैसे में है, ठीक है। देखो फेस वैल्यू रुपया एक, पचास पैसा, पच्चीस पैसा, इस तरीके से कहेगा एक बैग में एक रुपया पचास पैसा और पच्चीस पैसे के सिक्के हैं, ऐसा कहने लग गया, ठीक है। और कहेगा नंबर ऑफ कॉइन, यानी कितने सिक्के हैं, अनुपात नहीं कह रहा हूं मैं, नंबर ऑफ कॉइन यानी आपको कॉइन दे देगा दस, बीस और चालीस, कहेगा एक रुपए के दस सिक्के हैं, पचास पैसे के बीस सिक्के हैं और पच्चीस रुपए के चालीस सिक्के हैं, ठीक है, ऐसा कहा इसने, नंबर ऑफ कॉइन्स दस, बीस और चालीस। अब आप बताओ अगर मैं कहूँ बैग में टोटल कितने रुपए हैं, आप क्या करोगे बच्चों, इन दोनों इनको मल्टीप्लाई कर दोगे, ठीक है। आप टोटल निकालने के लिए क्या करोगे, टोटल दस को किससे इंटू कर दोगे, एक को, जैसा अभी तक कर रहे थे दस से एक को इंटू कर दोगे, लेकिन यहां आप फंस जाओगे, यहां पे, यहां है बच्चों पैसा, यहां है रुपया। तो मैंने आपसे क्या कहा, हमेशा रुपया है तो रुपये में कन्वर्ट करना, पैसा है तो पैसा में कन्वर्ट करना, ठीक है। तो देखो इसको तो आपने टोटल करने में दस से कम दस कर दिया, प्लस लगा थे ना अभी, अब देखो यहां फंस जाओगे, यहां है बच्चों पचास पैसा, यहां है रुपया, पचास पैसा बराबर कितना रुपया हुआ बच्चों, एक बार बताओ तो, पचास पैसे मतलब कितने रुपये, एक रुपये का आधा रुपया हुआ ना, पचास पैसा मतलब आधा रुपया, आधा रुपया मतलब एक बट्टे दो रुपया, एक बट्टे दो से इंटू करोगे उसमें, ठीक है, इंटू बीस इंटू एक बट्टा दो, ये एक बट्टा दो इसीलिए किया मैंने, ये जो बीस से पचास को मत इंटू कर देना, पचास पैसे को अगर रुपये में बदलोगे तो, पचास पैसे को रुपये में बदलो तो एक बट्टा दो रुपया होगा ना, ये तो पता ही होगा, प्लस पच्चीस पैसे को रुपये में बदलो तो एक बट्टे चार रुपया, क्या करोगे चालीस गुणा एक बट्टा चार, इस तरीके से चलोगे, ठीक है। अब देखो टोटल कितना होगा, दस प्लस ये बीस, दो से बीस कितने बार कट गया दस, दस से कम दस प्लस चार से चालीस कितने बार कट गया बच्चों, दस चौको चालीस दस, तो टोटल कितने रुपए हो गए बच्चों तीस, ये होगा, इस तरीके से चलेंगे, ठीक है। फेस वैल्यू तो कहने का मतलब कुछ नहीं था, सेम क्वेश्चन होगा, लेकिन ये ध्यान रखना ये रुपए में अगर पैसे में दिया तो इसको पैसे में कन्वर्ट करके इंटू कर देना, सेम तरीका रहेगा बाकी क्वेश्चन में, ठीक है। देखो अभी बताता हूं, आप लिखो फेस वैल्यू ऐसी लिखो, आप बताता हूं, ठीक है। ये आपने नोट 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 करके लिखना आप, ठीक है, इसको तो आपने नोट करके लिखना है, ध्यान रखना है, फंसाने वाला क्वेश्चन यहीं पे होगा, नोट करके। अगला देखो, जैसे आपको दे दिया face value, face value, face value कैसे देगा, देखो दस रुपये, पचास रुपये और पच्चीस पैसे दे दिया सपोज, दस रुपये मतलब एक रुपया पचास पैसा और पच्चीस पैसा ऐसे दे दिया, ठीक है। अब अभी तक नंबर ऑफ कॉइन दे रहा था, नंबर ऑफ कॉइन का अनुपात देगा, जैसे मैंने स्टार्टिंग में कर रखा है, ठीक है। नंबर ऑफ कॉइन यानी सिक्के कितने हैं, अभी इससे पहले मैंने जो नोट करवाया उसमें तो सिक्कों की संख्या लिखी थी, इसमें अनुपात, इसमें क्या कहेगा एक अनुपात दो अनुपात चार है, ठीक है। क्या कहेगा एक अनुपात दो अनुपात चार है, तब टोटल निकाल कहेगा, टोटल टोटल दिया होगा आपको और किसी एक पर्टिकुलर सिक्के की कितने सिक्के हैं कहेगा, तो टोटल में आपको तो क्वेश्चन में दिया होगा, टोटल में आप क्या करते हो बच्चों, इन दोनों को गुणा करके जोड़ते हो, लेकिन यहां अनुपात होगा तो किससे इंटू करोगे, एक्स से। यही तो करोगे ना, अभी तक सिखाया था मैंने। अब इनको इंटू करोगे तो देखो यहाँ क्या है रुपया, यहाँ क्या है पैसा, बस यही फंसाने वाला है। पहले वाले को इंटू करो, एक्स को एक, एक एक्स को एक से गुणा करोगे तो एक्स ही आएगा, प्लस टोटल के लिए प्लस लगा रहा हूं। अब यहाँ फंसोगे, देखो दो एक्स इंटू पचास पैसा है, पचास पैसे को किसमें इंटू करो, कन्वर्ट करोगे एक बट्टे दो रुपया। पचास पैसा मतलब कितना होगा बच्चों, एक बट्टे दो रुपया, और पच्चीस पैसा मतलब एक बट्टे चार रुपया। बस ये कह रहा हूं मैं, इसको ध्यान रखना। अब इंटू कर लो, दो एक्स को किससे इंटू करोगे, एक बट्टे दो से, प्लस चार एक्स को किससे इंटू करोगे, एक बट्टे चार से। बस सॉल्व कर दो, दो से दो कट गया, चार से चार कट गया, तो ये टोटल कितना हो गया, x plus x plus x, यानी थ्री एक्स हो गया, ठीक है। थ्री एक्स बराबर क्वेश्चन में कुछ दिया होगा, एक्स आप लोग निकाल लोगे। क्या टफ है क्वेश्चन? नहीं है ना। अब देखो ये तो मैं समझा रहा था, ये नोट में लिखना है, ठीक है। क्वेश्चन लिखो आप, क्वेश्चन लिखो, ठीक है। एक बैग में, अब बस ये रुपया और वो कन्वर्ट हो गया और कुछ नहीं हो रखा है। लिखो एक बैग में कुल पचास रुपए हैं, एक बैग में कुल पचास रुपए हैं, जो एक रुपया पचास पैसा और पच्चीस पैसे के रूप में, जो एक रुपया, एक रुपया पचास पैसा और पच्चीस पैसे के रूप में है। यानी ये कह रहा है कि एक बैग है उसमें हमने पचास रुपए रखे हैं बच्चों, जिसमें एक रुपए के सिक्के हैं, पचास पैसे के सिक्के हैं और पच्चीस पैसे के सिक्के हैं, ठीक है। इन सिक्कों का अनुपात क्रमशः एक अनुपात दो अनुपात दो है। इन सिक्कों का अनुपात क्रमशः एक अनुपात दो अनुपात दो है, एक अनुपात दो अनुपात दो है। तो पचास पैसे के सिक्कों की संख्या कितनी है? तो पचास पैसे के सिक्कों की संख्या, सिक्कों की संख्या कितनी है? सिंपल सा तो है। देखो मैंने क्या कहा, अनुपात में दिया होगा तो इसको किससे कर दोगे, सबको एक्स से मल्टीप्लाई, यानी ये एक्स हो गया, ये एक्स हो गया, ये एक्स। टोटल निकालने के लिए मैंने क्या कहा था, आपस में इंटू करके जोड़ देना। आपस में इंटू एक एक्स को एक रुपये से गुणा करो, एक्स ही आएगा, प्लस टोटल के लिए। अब ये फंसाएगा, ये है पैसा, ये है रुपया। ये रुपया होता तब तो चल जाता, अब पैसे को रुपये में कन्वर्ट करो, एक बट्टे दो रुपया हो गया, तो दो एक्स को एक बट्टे दो रुपये से इंटू करोगे ना, दो एक्स इंटू एक बट्टे दो रुपया, प्लस ये कितना हो गया, दो एक्स को पच्चीस पैसा मतलब एक बट्टे चार रुपया, तो दो एक्स को एक बट्टे चार से इंटू करोगे ना, एक बट्टे चार। ये हमारे अनुसार टोटल, और क्वेश्चन के अनुसार कितने रुपए हैं बच्चों टोटल, पचास रुपए बराबर पचास। बस सॉल्व कर दो, ये दो से दो कैंसिल हो गया और ये दो से चार कट, कितने बार कैंसिल हो गया, दो बार हो गया, तो ऊपर अंदर कितना आ गया, x plus x plus x by two बराबर पचास। इतना ही तो आया। सॉल्व करना आता है या नहीं आता? एलसीएम लो, ये एक हो गया, इसके नीचे एक मान लो, ठीक है। तो टोटल नीचे कितना हो गया एलसीएम बच्चों, दो हो गया। यही तो सिखा रखा है मैंने आपको। अब एक से दो, एक से दो कितने बार कटेगा, दो बार, उस दो से इसको क्या करोगे, इंटू टू एक्स प्लस इस एक से दो कितने बार कटेगा, एक दूना दो बार, उस दो से किसको इंटू करोगे, इस दूसरे वाले को, टू एक्स प्लस इस दो से दो कितने बार कटेगा, एक बार, पूरा कट गया ना, उस एक से किसको इंटू करोगे, तीसरे वाले को, एक एक्स इंटू एक एक्स बराबर कितना हो गया बच्चों, पचास हो गया, ठीक है। सॉल्व करो, दो दूना चार एक पांच, पांच एक्स बराबर कितना होगा बच्चों, पाँच एक्स बराबर, ये दो आपको पता होगा ना, ये क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाता है, इसके नीचे एक मान लो, एक से सारे को इंटू करोगे एक ही आएगा, इससे इसको इंटू कर दो, पांच एक्स बराबर पचास दुना सौ, एक्स बराबर बीस, कितना आ गया एक्स बराबर बीस। अब क्या कहा इसने, पचास पैसों की सिक्कों की संख्या, पचास पैसे कहाँ है ये, इस ये है पचास पैसों के सिक्कों की संख्या, तो पचास पैसे के सिक्के दो इंटू कितना हो गया बच्चों, एक्स की जगह बीस रख दो, बीस दुना चालीस। क्या क्वेश्चन टफ लगा आपको मेरे को बताओ, बीस दुना कितना आ गया बच्चों, चालीस आएगा। मुझे लगता नहीं कि आपको इस क्वेश्चन को समझने में कोई भी दिक्कत आई होगी, ठीक है। इसी तरीके से अगला क्वेश्चन लिखो जो आप होमवर्क के रूप में करोगे, ठीक है। होमवर्क के रूप में तो क्या करोगे, मैं अगला टाइप लिख लूं। अब थोड़ा सा क्वेश्चन घुमा देगा बच्चों, ठीक है। ये तो बहुत बेसिक क्वेश्चन है, आपको अनुपात में दिया होगा, आप सबको एक्स से इंटू करना और ऊपर वाले कॉइन से इंटू कर देना, बस ध्यान ये रखना रुपये हैं तो रुपये, पैसे हैं तो पैसे, ठीक है, नहीं होंगे तो कन्वर्ट कर देना। अगला और अंतिम टाइप लिखो, देखो अब आपसे ऐसे ही फेस नोट करके लिखना है इसको, तो नोट करके फेस वैल्यू आपको दी पांच दो एक, मतलब आपसे कहा पांच रुपए के भी सिक्के हैं, दो रुपए के सिक्के भी हैं, एक रुपए के सिक्के, फेस वैल्यू। अब यहां कहेगा बच्चों टोटल अमाउंट, अब देखो कॉइन नहीं कहा इसने, अमाउंट कह दिया, मतलब पांच रुपए के जो सिक्के हैं बच्चों उनकी टोटल वैल्यू जो है, पांच रुपए के सिक्कों की संख्या नहीं, जैसे पांच रुपए के अगर दस सिक्के होंगे तो कितना अमाउंट हो जाएगा, दस पंचे पचास ना, तो अमाउंट देगा आप, कहेगा कि पांच रुपए के सिक्के जितनी भी है उनकी टोटल उसकी जो वैल्यू है यानी अमाउंट आई है वो आई है बीस, ठीक है। दो रुपए के सिक्कों की संख्या आई है मतलब अमाउंट आई है चालीस और एक रुपए के दस। अब ऐसा क्वेश्चन पूछेगा। अभी तक फेस वैल्यू के साथ नंबर ऑफ कॉइन दे रहा था, अब आपको अमाउंट दे दिया। अब मैं पूछता हूं आप निकालो नंबर ऑफ कॉइन कितने होंगे, बताओ। इसलिए अब बताओ, मैंने कहा कि कॉइन कितनी होंगी बताओ, फिर पांच रुपए की कॉइन कितनी होंगी। कितना सिंपल सा क्वेश्चन है बच्चों, देखो बैग में पांच रुपए, दो रुपए और एक रुपए के सिक्के हैं। पांच रुपए के जो सिक्के होंगे उनकी टोटल वैल्यू बीस रुपया है, तो कितने होंगे बताओ पांच रुपए के सिक्के लगाओ, पांच रुपए के अगर चार सिक्के होंगे तो पांचों को बीस ना, आपने कैसे निकाला, बीस को पांच से डिवाइड कर दिया तो चार सिक्के आगे। आपसे कहा कि चालीस रुपए हैं दो दो के सिक्के, कितने सिक्के होंगे दो के, बीस सिक्के होंगे ना, चालीस बट्टा दो। आपको जब कॉइन निकालना होगा तो कॉइन निकालने के लिए अमाउंट को डिवाइड करते हैं बच्चों फेस वैल्यू से, ठीक है, फेस वैल्यू से, यही तो करोगे। तो अब निकालो फिर कॉइन कितने हो जाएंगे, अमाउंट पहला बीस बट्टा पांच, यानी आपके पांच रुपए के कितने अमाउंट है टोटल, चार, मतलब चार सिक्के हैं कॉइन निकालने के लिए, ठीक है। इसी प्रकार से चालीस बट्टा दो, यानी दो रुपए के कितने मतलब वो है उसमें बच्चों बीस, बीस है, और लास्ट वाला कितना होगा दस बट्टा एक होगा, यानी कितना आ जाएगा आपका दस आ जाएगा। यही ऐसे कॉइन निकालते हैं। तो कॉइन की संख्या अगर कभी निकालनी है कि सिक्के कितने हैं, पैसा कितना नहीं, सिक्के कितने हैं, आप क्या करोगे, टोटल जो वैल्यू है मतलब जो अमाउंट है उसको किससे डिवाइड कर दोगे बच्चों, उन सिक्कों की संख्या से। सिक्कों की संख्या सॉरी जितने के सिक्के हैं, अमाउंट को जितने के सिक्के हैं उनसे डिवाइड कर दो, आप कॉइन निकाल लोगे, ठीक है। इस तरीके से आपको समझना है। बाई चांस अगर ये Ratio में दे दिया तो अब देखो ये तो नोट करवा के लिखा रहा हूं मैं, ठीक है। देखो फेस वैल्यू आपने पांच दो और एक लिखी और अमाउंट आपने लिख दिया दो अनुपात चार अनुपात एक में। अब क्या करोगे, ये अनुपात करना, नोट करके, दो अनुपात चार अनुपात एक, तो वही तो है, यहाँ एक्स लगा देना, तो एक्स लगाओगे कितना हो जाएगा, टू एक्स फोर एक्स और एक्स। अब आपसे कॉइन निकालोगे, नहीं निकाल पाओगे क्या? कॉइन क्या होता है, ये बट्टा ये, ये अभी तो बताया था, two x by five, four x by two और एक्स बाई वन, ऐसी तो निकालोगे कॉइन, क्या टफ है बताओ, ये बहुत बेसिक क्वेश्चन तो है बच्चों। इस तरीके से आप इनको सॉल्व करोगे और टोटल आपको कुछ ना कुछ वैल्यू दी होगी, ठीक है। इस तरीके से हम चले, माना वो कहेगा कि चौंतीस सिक्के हैं, माना चौंतीस सिक्के, सपोज थर्टी फोर सिक्के हैं, माना चौंतीस सिक्के। अब बताओ इसको कैसे सॉल्व करोगे? आपके अनुसार कॉइन कितने हैं, ये हैं, क्वेश्चन के अनुसार कितने हैं, चौंतीस हैं, तो बात तो एक ही है ना, सबको जोड़ दो, ये बराबर लिख दो चौंतीस, बस यहाँ से आप एक्स निकाल पाओगे नहीं निकाल पाओगे, एक्स निकाल लोगे ना, यहाँ से एलसीएम वगैरह लोगे, एलसीएम निकाल के आप एक्स ले लोगे, सपोज एक्स दस आया, सपोज एक्स की वैल्यू दस आई, बस रख देना आप, जिस भी कॉइन की संख्या पूछेगा उसकी जगह वो रख देना, ठीक है। यानी आपका टू एक्स बराबर ट्वेंटी, फोर एक्स मतलब की जगह आएगा चालीस, एक्स की जगह दस। एक क्वेश्चन करो, उसके बाद हम लोग इसकी आप लोग घर पे प्रैक्टिस करते रहना, ठीक है। आज के दिन का अंतिम और इस चैप्टर का अंतिम क्वेश्चन है, लिखो, लिखना क्वेश्चन, ठीक है। एक बैग में अट्ठावन सिक्के हैं, सिक्कों की संख्या दे रखी है, देखो सिक्के कितने हैं, अट्ठावन, एक बैग में कुल अट्ठावन सिक्के हैं, ठीक है, जो पांच, दो और एक रुपए के रूप में है, जो पांच रुपया, दो रुपया और एक रुपए के रूप में है, ठीक है। एक बैग में कुल अट्ठावन सिक्के हैं जो पांच रुपए, दो रुपए और एक रुपए के रूप में है, जिनके मूल्यों का अनुपात दो अनुपात एक अनुपात दो है, मूल्यों का अनुपात दो अनुपात एक अनुपात दो है, ठीक है। वैल्यू इतनी है और मूल्यों का अनुपात अमाउंट इतना है, तो तो क्वेश्चन लिखो, तो पांच रुपए के सिक्कों की संख्या कितनी है, तो रुपए पांच के कितने सिक्के हैं, ठीक है। तो सिंपल सी बात तो है बच्चों, इसके अंदर क्या लगा दोगे, एक्स लगा दोगे, एक्स, एक्स लगाते ही आपको क्या कह रहा है, मैंने क्या बताया आपको, जैसे ही आपने एक्स लगाया आपको नंबर ऑफ कॉइन पूछता है, तो ये डिवाइड बाई ये, ये डिवाइड बाई ये, ये डिवाइड बाई ये, ठीक है। तो नंबर ऑफ कॉइन लिखो, अभी बताया था मैंने, ठीक है, two x by five plus x by two, यानी एक एक्स बट्टा दो प्लस दो टू एक्स बाई वन, यही तो होगा, बराबर कितना है, फिफ्टी एट है। क्वेश्चन में तो फिफ्टी एट दिया, बस यहाँ से आप एक्स निकाल लोगे, एलसीएम निकाल के बहुत अच्छे से एक्स निकालना बच्चों, लगभग एक्स से ट्वेंटी के आसपास आएगा, चेक कर लेना, बीस दस जितना भी आ रहा है, मैं कैलकुलेशन नहीं कर रहा। एक्स जैसे आ गया आपसे अमाउंट पूछेगा, किसकी पूछ रहा, पांच रुपए के सिक्कों के, पांच रुपए के सिक्के कितने हैं बच्चों, दो, यानी दस दूना, मतलब सॉरी आपसे क्या पूछा, नंबर ऑफ कॉइन पूछा, जैसे आपने नंबर ऑफ कॉइन निकाला आपके क्या आगे फिफ्टी एट टोटल और आपके अनुसार इतना, तो यहां से क्या निकालोगे आप, एक्स। एक्स जैसे ही आपने ट्वेंटी निकाल दिया बच्चों, तो आप अमाउंट चेक करना कितना हो रहा है, अमाउंट जैसे ही आप लोग चेक करेंगे चालीस बीस और बीस आएगा। कैसे निकालोगे चालीस बीस और बीस, चेक कर लेना आप लोग, बीस बीस दूना चालीस, ये देखो ये बीस है ना, ये वाला कितना आ जाएगा, बीस दूना चालीस, और बीस से कम बीस, और ये भी बीस दूना चालीस, तो चालीस बीस और कितना आएगा बच्चों, चालीस आएगा। और पांच रुपए के जिस जिसके पूछा तो पांच रुपए के सिक्कों की संख्या कितनी है, पांच रुपए के सिक्कों की संख्या अगर आपको निकालनी होगी तो चालीस बट्टा पांच। देखो पांच रुपए के सिक्के पूछा ना इसने, पांच के सिक्के, देखो पांच के सिक्के कितने आ गए, आपको ये पता चल गया कि पांच रुपए की वैल्यू कितनी है, टोटल चालीस है, और वैसे ये कितने हैं, पा, पांच है ना, तो कितना आएगा आठ, आठ पंचा चालीस। ये समझ नहीं आया कि आपको, मुझे लग रहा है कि आपको थोड़ा इसमें कंफ्यूज हो गया। देखिए बहुत आसानी से आपने क्या करना है, ये देखिए फेस वैल्यू आपको दे रखा है कि इसमें जो है कितने इनके अमाउंट है, आपने एक्स लगा के आपने नंबर ऑफ कॉइन निकाल दिया। नंबर ऑफ कॉइन जैसे ही निकलेगा वो आपकी एक्स की वैल्यू आ गई, तो आप ये निकाल दोगे, ये कितना आया आपका चालीस। अब जितने रुपए की संख्या पूछेगा, मैंने क्या कहा, इसको डिवाइड बाई ये, इसको डिवाइड बाई ये, इसको डिवाइड बाई ये, इस तरीके से आप करोगे तो आ जाएगा। दो चार क्वेश्चन प्रैक्टिस करना, ये वाला चैप्टर आपका यहीं पे एंड होता है। फिर हम लोग इसके बाद जरूर बहुत जल्दी नया चैप्टर शुरू करेंगे। फिर मिलता है अगले सेशन पर, अपना ध्यान रखिएगा। Thank you.